अस्सलाम वालेकुम seventh class I hope you all are fine. हमने चैप्टर नंबर नाइन स्टार्ट किया था डिस्पर्शन ऑफ लाइट, जिसका हमने क्वेश्चन नंबर वन कर लिया था लॉन्ग क्वेश्चन। आज हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे define the total reflection, total internal reflection. हमने टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में बताना है, explain the phenomena of mirage और मायरेज के फिनोमिना को, को एक्सप्लेन करना है। First one is the total internal reflection. Total internal reflection, when light passes from a glass or water into air, जब लाइट जो सी है वो ग्लास या वाटर के अंदर से गुजर के एयर की तरफ जाती है, मतलब डेंसर टू रेयर मीडियम। जब एक गाढ़ी चीज पन से गुजर कर वो एक पतली चीज़ की तरफ आती है, जैसे वाटर है, ग्लास है, वो एयर से तो गाढ़ी है ना, डेंस है, तो जब उनके अंदर से गुजर के जाती हैं, it bends away from the normal, तो वो नॉर्मल से दूर की तरफ बेंड करती हैं। But when angle of incidence is greater than the angle of critical angle, जब इंसिडेंट एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो, the light rays reflected back into the same denser medium, तो वो जो लाइट रेज होती हैं वो दोबारा रिफ्लेक्ट बैक करती हैं उसी डेंसर मीडियम के अंदर से। जैसे वाटर के अंदर से लाइट गुजरती है तो वो वाटर के अंदर जब से गुजर के एयर के तरफ जाती है तो वो नॉर्मल की तरफ बेंड करती है, लेकिन अगर जो उनके एंगल ऑफ इंसिडेंस है अगर उसका ज़्यादा होगा तो वो रिफ्लेक्ट बैक करके वाटर के अंदर आएगी। जैसे आप लोगों के पास ये डायग्राम है, देखें इसके अंदर जो सी है लाइट जो सी है वो दोबारा से पानी की सतह से टकरा के वापस पानी के अंदर जा रही है, रिफ्लेक्ट बैक कर रही है। Critic the light rays reflect back into the same denser medium, this phenomena is called total internal reflection. तो तब हम जब वो दोबारा से रिफ्लेक्ट बैक करती है, जब वो पानी के अंदर से गुजर के दोबारा पानी के अंदर जाती है, बाहर नहीं आती, तब हम उसको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। Total internal reflection take place only when total internal reflection तभी होती है जब light passes from a denser medium to rare medium, जब लाइट जो है वो डेंसर मीडियम में से गुजर के रेयर मीडियम की तरफ जाए, यानी वाटर या ग्लास के अंदर से गुजर के एयर की तरफ जाए। The angle of incidence of all rays must be greater than the angle of critical angle of the denser medium. तो एंगल ये तभी होता है जब angle of incidence critical angle से ज़्यादा हो डेंसर मीडियम के। ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना तभी होता है। नेक्स्ट है बी पार्ट इसका, हमने मायरेज के फिनोमिना को एक्सप्लेन करना था। Mirage is an image of some distance object which appear to us due to the refraction and the total internal reflection of light. Mirage हम उस फिनोमिना को कहते हैं जब हमें दूर से कोई इमेज नज़र आती है, जब वो इसलिए नज़र आती है क्योंकि वहाँ पर रिफ्रैक्शन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन दोनों का फिनोमिना एक साथ हो रहा होता है, क्योंकि वहाँ पर लाइट बेंड भी कर रही होती है और वो रिफ्लेक्ट बैक भी कर रही होती है। The air higher up is cooler than the air near the road. तो जो जैसे जो रोड के करीब एयर होती है वो ज़्यादा हॉट होती है, गर्म होती है रोड से दूर जो एयर होती है उससे। Light travel faster when it reaches the warmer air. जो लाइट जो सी है वो वार्मर एयर के अंदर ज़्यादा तेज़ी से ट्रैवल करती है। The light rays bend as they travel downward. Light rays bend करती हैं जब वो डाउनवर्ड ट्रैवल करती हैं due to the refraction, refraction की वजह से। जब लाइट एयर गर्म होती है वहाँ पे जो लाइट है वो ज़्यादा तेज़ी से मूव करती है, तो वहाँ पे जाके जब लाइट रेज हैं वो बेंड करती हैं रिफ्रैक्शन की वजह से। Near the ground where air is even more warm, near the ground, ground के पास जहाँ पे एयर बहुत गर्म होती है, the light rays travel almost parallel to the ground, तो वहाँ पे लाइट इतनी बैंड हो जाती है कि वो दोनों रोड और लाइट दोनों आपस में पैरेलल मूव करती हैं, but continue to bend in other direction. लेकिन लाइट बेंड ज़रूर होती है, उसके अंदर रिफ्रैक्शन का फिनोमिना तो ज़रूर होगा, तो वो लाइट रिफ्रैक्ट बेंड ज़रूर करती है लेकिन अदर डायरेक्शन में, तो वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना हो रहा होता है वहाँ पे। When we see these bending light rays, जब हम इन बेंडिंग लाइट रेज को देखते हैं तो our brain assume that the rays have travelled in a straight line, तो हमें ऐसे लगता है कि जो लाइट रेज हैं वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रही होती हैं, हालांकि वो लाइट सीधी लाइन में ट्रैवल नहीं कर रही होती, वो बेंड हो रही होती है, रिफ्लेक्ट बैक हो रही होती है, वहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना हो रहा होता है। मायरेज उसको कहते हैं जैसे अगर हम लोग बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो हम सड़क पे जा रहे हो तो हमें दूर से ऐसे नज़र आता है जैसे सड़क पे पानी है, लेकिन वो पानी नहीं होता, वो लाइट का इफेक्ट होता है। वहाँ पे रिफ्लेक्शन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन दोनों का फिनोमिना हो रहा होता है, हम उसको हम मायरेज कहते हैं। जैसे दूर से हमें देखने बहुत ज़्यादा गर्मी हो, सीधी सड़क हो और हमें दूर से ऐसे लगता है कि वहाँ पे पानी है, लेकिन वो वहाँ पे पानी नहीं होता, वहाँ पे लाइट रेज का फिनोमिना हो रहा होता है। वहाँ मायरेज और इन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों का फिनोमिना हो रहा होता है, जिसको हम मायरेज कहते हैं। These rays seem to us as a reflection from a water, तो हमें ऐसे नज़र आता है जैसे वहाँ पे पानी है। As a result we see a mirage. Desert traveller often observe mirage. Desert travellers ज़्यादातर ये देखते हैं क्योंकि हमें रेत में दूर से ऐसे नज़र आता है कि जैसे वहाँ पे पानी है, लेकिन वहाँ पे पानी नहीं होता, वहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों का फिनोमिना हो रहा है, जिसको हम मायरेज भी कहते हैं। So this is your second long question, learn this question. अल्लाह हाफिज़।